Hello friends, welcome to my channel. आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत स्वागत है। गाइस आज हम बनाएंगे kanha ji की समर ड्रेस, जो कि मैं आपको बहुत ही सिंपल फैब्रिक से और बहुत आसान तरीके से बनाना बताऊंगी। आप इसे आसानी से पाँच मिनट में बना सकते हैं। देखिए बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको ये ड्रेस kanha ji को पहना कर भी दिखा रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से मेरे पास ये चार नंबर के kanha ji जिनको मैंने ये ड्रेस पहनाई है और मैं आपको इसकी कैप और ड्रेस दोनों ही बहुत आसान तरीके से कटिंग और स्टिचिंग दोनों ही बताऊंगी, इसलिए आप वीडियो को एंड तक देखें और अच्छे से पूरा देखें। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर फैब्रिक कट कर लिया है। मैंने यहाँ पर रेड कलर का फैब्रिक लिया है और मेरे पास एक है वाइट कलर का फैब्रिक जो हम चोली के लिए और कैप के लिए यूज़ करेंगे। सिंपल मैंने रूबिया का कॉटन का फैब्रिक लिया है। मैं इसमें कोई अस्तर, कोई पेस्टिंग कुछ भी यूज़ नहीं करूँगी, क्योंकि वो भी बाद में
वॉश करने के बाद में बहुत ज़्यादा वाइट वाइट ड्रेस में आ जाता है और निकलता है, इसलिए हम सिंपल वे में बना रहे हैं। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने इसकी चौड़ाई ली है यहाँ पर पाँच इंच, फाइव इंच और इसकी हमने लंबाई ली है फोर्टी वन इंच यानी कि इकतालीस इंच। तो गाइस अगर आप चाहें तो इसमें दो चार इंच लंबाई कम भी कर सकते हैं और ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये हम ड्रेस बना रहे हैं तीन चार पाँच छः नंबर तक के लिए। अगर आप छः नंबर तक के लिए बना रहे हैं गाइस तो आप इसमें लंबाई पैंतालीस भी ले लें और जब आप इसमें घूम भरेंगे तो उसको थोड़ा बड़ा ही रहने दें, जैसे कि छः इंच तक लंबाई रखें। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर चोली की लंबाई चौड़ाई ले ली है टू इंच और लंबाई ले ली है इलेवन इंच। अगर आप बड़े साइज के लिए बना रहे हैं तो एक दो इंच बढ़ा लें इस तरीके से। ये देखिए मैंने पकड़ी इनकी कैप के लिए, जो हम कैप बनाएंगे उसके लिए फैब्रिक लिया है। इसकी लंबाई चौड़ाई है टू इंच और लंबाई है फाइव इंच वाइट वाले फैब्रिक की। अब देखिए हम रेड वाले फैब्रिक की लंबाई और चौड़ाई देखते हैं। तो इसकी लंबाई इस तरीके से पाँच इंच थी और चौड़ाई टू इंच। अब ये देखिए मेरे पास रेड कलर का फैब्रिक है जिसकी इस तरीके से लंबाई है गाइस ट्वेल्व इंच। आप इसमें इलेवन इंच भी ले सकते हैं या फिर टेन इंच भी ले सकते हैं। और इस तरीके से इसकी चौड़ाई है डेढ़ इंच। मैं इसमें इस तरीके की लेस का यूज़ करूँगी, ये बिल्कुल ऑप्शनल, अगर आपके पास है तो आप लगा सकते हैं किसी भी तरीके की। सबसे पहले हम क्या करेंगे, दोनों साइड से इस तरीके से थोड़ा थोड़ा फोल्ड करेंगे और इसको आपस में इस तरीके से सिलेंगे। नीचे बॉबिन में मैंने वाइट कलर का धागा भरा है और ऊपर रेड कलर का, तो मैं एक साइड पूरा वाइट कलर का धागा आएगा जो कि हम फ्रंट में रखेंगे। तो आप भी इस तरीके से स्टिच कर सकते हैं अगर टू कलर के फैब्रिक के आप ड्रेस बना रहे हैं। तो ये देखिए इस तरीके से हमें इनको हल्का हल्का सा दोनों तरफ से, तो ये देखिए गाइस इस तरीके से हम पहले चोली को दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा सा फोल्ड करेंगे और सेट करके इस तरीके से एक स्टेप तैयार कर लेंगे। तो अब देखिए मैंने लिया ये घेर, घेर को हम सिंपल इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पर सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे।
ये देखिए इस तरीके से सिलाई लगाएंगे। अब मैंने यहाँ पर लिए गाइस लेस। अगर आपके पास लेस नहीं है तो आप सिंपल इस तरीके से सिंपल फोल्ड कर दें। मैं यहाँ पर लेस लगा रही हूँ क्योंकि ये कॉटन का फैब्रिक है तो मैंने अंदर भी फोल्ड नहीं किया है। सिंपल इस तरीके से मैंने यहाँ पर लेस लगानी स्टार्ट कर दी है। पूरे घेर में मैं इस तरीके से लेस लगा दूँगी। तो ये देखिए कितने अच्छे से और फिनिशिंग से हमने इस तरीके से अपनी लेस को लगा लिया है और सिंपल इस तरीके से हम इस साइड भी सिलाई लगा देंगे। अब क्या करना है, हमें घूम भरने हैं। घूम हम इस तरीके से लेंगे। ये देखिए इस तरीके से डेढ़ डेढ़ इंच के चौड़े घूम लेंगे और इनको सेट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से घूम को लेंगे, उठा उठा कर रखेंगे। ना ही बहुत दूर दूर भरने हैं और ना ही बहुत पास पास लाने हैं। अगर आप तीन नंबर के kanha ji के लिए बना रहे हैं तो कमर रखिए आप साढ़े तीन इंच। अगर चार नंबर के लिए बना रहे हैं तो कमर रखिए आप साढ़े चार इंच। अगर पाँच नंबर के लिए बना रहे हैं तो ज़्यादा रखिए। ये मैंने यहाँ पर कमर ली है साढ़े पाँच के लगभग। मैंने यहाँ पर एक उरेब की पट्टी कट कर ली है नेफा बनाने के लिए। सिंपल इस तरीके से नेफे को बनाएंगे, उल्टी साइड से रखेंगे और इस तरीके से सिलना स्टार्ट करेंगे। पहले आप जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है तो आप उसको कट कर दीजिए, इससे काफ़ी अच्छी फिनिशिंग आएगी। तो ये देखिए गाइस, हम इस तरीके से इसमें नेफा लगाएंगे। जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है पहले उसको काट देंगे, फिर थोड़ा सा अंदर की साइड मोड़ कर आधा इंच के लगभग इस तरीके से। ये देखिए हमारा नेफा तैयार है। अब हम एक डोरी लेंगे, इसको सीधा करेंगे और सिंपल इस तरीके से डोरी को अंदर रख के फोल्ड करके इसमें सिलाई लगाएंगे। देखिए कितना ईजी है नेफा बनाना। गाइस अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मेरे इंस्टाग्राम आईडी है shreya craft and creation. अगर आप मुझसे कुछ भी परचेज़ करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। ये देखिए इस तरीके से हमने सिलाई लगा दी। अब क्या करेंगे, हम सिंपल जो हमने अपनी चोली बनाई है उसको इस बीच सेंटर से लगा देंगे। हमने इसका अपनी ड्रेस का घेर का बीच सेंटर लिया और इस तरीके से इसमें अटैच कर देंगे। ये देखिए कितना इजी और कितने अच्छे तरीके से मैंने आपको ये ड्रेस बनाना बताया है। तो गाइस अगर आपको थोड़ी सी भी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। ये देखिए कुछ इस तरीके से हमारी ड्रेस आएगी और मैंने आपको पहना कर वीडियो के स्टार्टिंग में ही kanha ji को दिखा दिया था। सिंपल अब हम इस तरीके से कैप की पट्टी को इस तरीके से फोल्ड करेंगे हल्का हल्का सा अंदर की साइड। अगर आपके कपड़े में रेसे निकलते हैं, क्योंकि ये तो प्योर कॉटन है तो इसमें नहीं निकल रहे हैं, तो आप उसको डबल फोल्ड करके भी सिलाई लगाएं। अब ये देखिए इस तरीके से हम क्या करेंगे, यहाँ पर घूम भरने, मीडियम घूम भरेंगे कैप के लिए। इस तरीके से स्टार्ट करेंगे। मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप ये ड्रेस कॉटन के ही फैब्रिक से बनाएं, जिसमें कि आपकी ड्रेस में काफ़ी फिनिशिंग आएगी और काफ़ी सुंदर बनकर तैयार होगी। तो ये देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पर किया। अब मैंने यहाँ पर ये ली है वाइट कलर का फैब्रिक, इसको मैंने एक बार हल्का सा फोल्ड करके अच्छे से सेट कर लिया, क्योंकि कॉटन है, अच्छे से एकदम फोल्ड करने पर भी सेट हो जाती है। ये देखिए अब सिंपल इस तरीके से मैंने यहाँ पर सिलाई लगाई इसको फोल्ड करके।
ये देखिए यहाँ पर अब क्या करेंगे, एक्स्ट्रा फैब्रिक मैंने यहाँ पर कट कर दिया है। जितने भी आपके kanha ji की सर की गोलाई है आप उसको नाप लीजिए, या फिर आपको जो भी आप इस तरीके से अंदाजे से भी सिलाई लगाकर बना सकते हैं। पर अगर आपको बिल्कुल फिटिंग की और अच्छे से चाहिए तो आप kanha ji के सर की गोलाई को नाप कर ही सिलाई लगाएं। ये देखिए मेरी ड्रेस तैयार है। मैंने यहाँ पर कैप ली है, कैप को सिंपल हमें इस तरीके से सुई धागे से सिलना है। ये देखिए इस तरीके से धागे को डालना है, इसको हम इस तरीके से सिलते हुए लाएंगे। ये देखिए मैंने इस तरीके से पूरा सिला। अब क्या करेंगे गाइस, हम यहाँ पर इसको अच्छे से एक बार खींचेंगे और खींचने के बाद इसमें दो तीन बार अच्छे से नोट लगा देंगे और अच्छे से इसको स्टिच कर देंगे। ये देखिए कितना आसान है इस कैप को बनाना और ब्यूटीफुल सी ड्रेस हमारी पाँच मिनट में बनकर रेडी हो जाएगी। यहाँ से इसकी फिनिशिंग कर देंगे। ये देखिए हमारी कैप भी तैयार है। तो ये देखिए हमारी ब्यूटीफुल सी पोशाक kanha ji के लिए तैयार है, जो कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में पहना कर दिखा दी थी। और कितने कम सामान में हमने ये ब्यूटीफुल सी ड्रेस बनाई है। अगर आपको ड्रेस अच्छी लगी हो और ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए राधे राधे, हरे कृष्णा।